नमस्कार, मैं प्रिया। आज है सात जनवरी। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए बंद हुआ स्कूल और कॉलेज। Bihar में कोविड 19 के 2000 से ज्यादा मामले आए सामने। भारत में बनी नैनो यूरिया का Bihar में उपयोग शुरू। Patna Junction पर जल्द मिलेगी एयरपोर्ट जैसी सुविधा। बिहारवासियों को अभी नहीं मिलेगी ठंड से कोई राहत। अब चले बढ़ते हैं Bihar की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए बंद हुआ स्कूल और कॉलेज। Bihar में कोरोना के बढ़ते प्रभाव को देखते हुए सभी स्कूल, कॉलेज और कोचिंग संस्थानों को तत्काल प्रभाव से बीते दिन बंद कर दिया गया है। 21 जनवरी तक के लिए सरकार ने आदेश जारी किया है। इस दौरान इन संस्थानों में 50 फीसदी कर्मचारियों की उपस्थिति की छूट दी गई है। हालांकि ऑनलाइन क्लासेस पहले की तरह संचालित होंगे। सभी तरीके की परीक्षाएं भी समय पर आयोजित होंगी। राज्य के मुख्य सचिव आमिर सुबहानी ने इस बात के आदेश जारी कर दिए हैं। हालांकि इससे पहले Bihar के सभी नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं के स्कूल और कॉलेज को पचास प्रतिशत उपस्थिति के साथ खोलने की बात कही गई थी, लेकिन अब सब कुछ बंद कर दिया गया है। भारतीय प्रतिभूति और विनियमन बोर्ड SEBI ने निकाली रिक्तियां। भारतीय प्रतिभूति और विनियम बोर्ड SEBI ने सहायक प्रबंधक अधिकारी ग्रेड के 120 पदों के लिए आवेदन की मांग की है। इन पदों के लिए अनुशासन की बात करें तो इसमें सामान्य, कानूनी, सूचना प्रौद्योगिकी, अनुसंधान, कार्यालय भाषा शामिल है। वहीं अगर हम शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो कानून और इंजीनियरिंग में degree, C A, C S, C F A, C W A, M C A या प्रासंगिक अनुशासन में पीजी होना अनिवार्य है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार 24 जनवरी 2022 तक आधिकारिक वेबसाइट www.sebi.gov.in पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके साथ ही आप इन पदों से जुड़ी तमाम जानकारी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर जाकर ले सकते हैं। Bihar पीएचक्यू ने सभी जिलों के एसपी को जारी किया आदेश। Bihar में कोरोना संक्रमण की रफ्तार को ध्यान में रखते हुए बीते दिन से सख्त पाबंदियां लगा दी गई हैं, जिसके बाद Bihar पीएचक्यू ने भी सभी जिलों के एसपी को जरूरी दिशा निर्देश जारी कर दिया है। इसको लेकर Bihar सरकार के आदेश के मुताबिक Bihar पुलिस मुख्यालय ने सभी जिलों के एसपी को सभी पुलिसकर्मियों को खुद को सुरक्षित रखने के साथ साथ आम लोगों के लिए बनाए गए गाइडलाइन का पालन करवाने का निर्देश दिया है। पुलिस मुख्यालय के एडीजी जितेंद्र सिंह गंगवार की माने तो पुलिस ने पहले और दूसरी लहर के कोरोना महामारी के समय अपने कर्तव्यों का पालन करते हुए निष्ठा से अपनी ड्यूटी निभाई है। उन्हें नियमों का पालन करवाने में किसी तरह की मुश्किलों का सामना ज्यादा नहीं करना पड़ेगा। Bihar में कोविड 19 के 2000 से ज्यादा मामले आए सामने। Bihar में कोरोना के मामलों में लगातार बढ़ोतरी हो रही है। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार Bihar में बीते दिन के पिछले 24 घंटे में कुल मिलाकर तेईस सौ उनासी की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। वहीं एक्टिव मरीजों की संख्या पांच हजार सात सौ पचासी पर पहुंच गई है। इसके साथ ही अगर हम प्रभावित जिलों की बात करें तो अररिया में 19, अरवल में 10, औरंगाबाद में 13, बांका में 12, बेगूसराय में इकहत्तर, भागलपुर में 27, भोजपुर में 24, बक्सर में 8, दरभंगा में 24, east Champaran में 12, गया में 177, गोपालगंज में 4, jamui में 8, jehanabad में 23, kaimur में 3, कटिहार में 19, khagaria में 2, kishanganj में 27, lakhisarai में 21, madhepura में 3, madhubani में 36, munger में 20, Muzaffarpur में एक nalanda में 25, nawada में 10, patna में 1407, purnea में 15, rohtas में 15, saharsa में 15, samastipur में 31, saran में बावन, shiekhpura में 8, sitamarhi में 10, siwan में 9, supaul में 4, aishali में 35, West Champaran में 18, वहीं दूसरे राज्यों से आए 25 सैंपल की रिपोर्ट भी पॉजिटिव आई है। भारत में बनी नैनो यूरिया का Bihar में उपयोग हुआ शुरू। Bihar के किसानों के बीच यूरिया की कमी एक बड़ी समस्या रही है। ऐसे में Bihar के किसानों की मदद के लिए ही भारत में बनी नैनो यूरिया का उपयोग शुरू करवा दिया गया है। विश्व में पहली बार भारत में नैनो तकनीक से बनी नैनो तरल यूरिया 8 जुलाई से राज्य के बाजार में उपलब्ध है, जिसकी लॉन्चिंग कृषि मंत्री अमरेंद्र प्रताप सिंह को ही करनी थी, जिसके बाद अब बीते दिन से राज्य के किसानों को इस तरल यूरिया की जानकारी देने को छह रथ जिलों में रवाना किए गए हैं। इन रथों को भी कृषि मंत्री को रवाना करना था, लेकिन उनकी तबीयत खराब होने के कारण इफ्को के निर्देश के बाद प्रेमचंद्र मुंशी ने रथों को रवाना किया। इस अवसर पर इफ्को के राज्य विपणन अधिकारी सोमेश्वर सिंह भी उपस्थित थे। इसके पहले कृषि मंत्री श्री सिंह ने नैनो यूरिया की लॉन्चिंग जुलाई महीने में की थी। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि इफ्को ने पहली बार जब नैनो तकनीक से यूरिया तैयार किया तो केंद्र सरकार ने इस शोध को मंजूरी दे दी। शोधकर्ताओं का दावा है कि इस तरल यूरिया के उपयोग से किसानों का साठ प्रतिशत खर्चा कम होगा। प्राइवेट अस्पतालों में बेड की जानकारी अब मिलेगी पोर्टल पर। Bihar में कोरोना तेजी से बढ़ रहा है, हर दिन आ रहे मामले अब डराने लगे हैं। यही कारण है कि Bihar की स्वास्थ्य व्यवस्था को भी कोरोना के हिसाब से दुरुस्त किया जा रहा है, जिसके तहत Bihar के प्राइवेट अस्पतालों में संक्रमितों के इलाज के लिए क्या व्यवस्था है, कितने बेड मौजूद है, इस बात की जानकारी अब सभी अस्पतालों को पोर्टल पर देनी होगी। इसको लेकर ही बीते दिन जिला प्रशासन ने सूचीबद्ध प्राइवेट अस्पतालों के संचालकों को निर्देश दिया है कि अपने यहां बेड और मरीज का विवरण स्वास्थ्य विभाग के पोर्टल पर जरूर दे। जिलाधिकारी डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह की अध्यक्षता में कोरोना संक्रमण को लेकर बैठक आयोजित हुई। इसमें हर पहलू पर विचार किया गया। अधिकारियों का कहना था कि संक्रमण काफी तेजी से फैल रहा है, ऐसी स्थिति में मरीजों को अस्पताल में भर्ती करने की नौबत आएगी। Bihar वासियों को अभी नहीं मिलेगी ठंड से कोई राहत। Bihar में ठंड का सितम जारी है, जिसके बाद से ही लोगों को ठंड से राहत की उम्मीद है, लेकिन मौसम वैज्ञानिकों के पूर्वानुमान के अनुसार अभी ठंड से राहत मिलने की कोई उम्मीद नहीं है। इसको लेकर ही मौसम विभाग ने राज्य भर में सात जनवरी तक कोल्ड डे का अलर्ट जारी किया है। इस दौरान न केवल अधिकतम बल्कि न्यूनतम तापमान भी सामान्य से काफी नीचे रहने के आसार है। patna का न्यूनतम तापमान गिरकर नौ दशमलव दो डिग्री पर आ गया है। मौसम विज्ञान केंद्र patna के अनुसार पिछले 24 घंटे के दौरान प्रदेश का मौसम शुष्क बने रहने के साथ ही पछुआ हवा का प्रवाह जारी रहा। इससे अधिकतम तापमान में लगातार गिरावट जारी है, जिसके कारण लोगों को ठंड का एहसास लगातार हो रहा है और लोग अपनी रजाई कंबल में दुबके रहने पर मजबूर है।
निगरानी ने टेंडर में पकड़ी भारी गड़बड़ी। Bihar में सरकारी कामकाज में हर दिन गड़बड़ी की शिकायत सामने आती रही है, जिसका खुलासा निगरानी विभाग समय समय पर करता भी रहा है। इसी बीच निगरानी विभाग ने एक बार फिर से टेंडर में लापरवाही बरतने को लेकर निर्माण एजेंसी को मेमो दिया है। खबरों की माने तो बीते दिन लघु जल संसाधन विभाग के टेंडर में निगरानी विभाग ने कई गड़बड़ी पकड़ी। निगरानी विभाग के तकनीकी परीक्षक कोषांग ने लघु जल संसाधन विभाग के निष्पादित निविदा की शिकायत की जांच में कई अनियमितताएं पकड़ी, जिसके बाद 12 बिंदुओं को रेखांकित करते हुए भविष्य में इस तरह की गलती नहीं दोहराने को कहा गया है। इसको लेकर विजिलेंस ने चौदह विभागों के सचिव, प्रधान सचिव को पत्र लिखकर निविदा निष्पादन में नियम के अनुपालन की सलाह दी है। कोरोना से निपटने की सरकार ने दी जानकारी। Bihar में कोरोना के मामलों में वृद्धि लगातार देखने को मिल रही है। हर दिन के साथ Bihar में आ रहे दैनिक मामले चिंता का विषय बने हुए हैं। यही कारण है कि Bihar में संक्रमण की रफ्तार को देखते हुए patna हाईकोर्ट भी सजग है और लगातार इस मुद्दे पर सुनवाई कर रहा है। इसी कड़ी में बीते दिन patna हाईकोर्ट ने राज्य में कोरोना के नियंत्रण और बचाव से संबंधित याचिका पर सुनवाई करते हुए राज्य के अस्पतालों में स्वास्थ्य व्यवस्था का ब्यौरा लिया। मुख्य न्यायाधीश संजय करोल और न्यायाधीश एस कुमार की खंडपीठ के समक्ष राज्य सरकार की तरफ से महाधिवक्ता ललित किशोर ने बताया कि महामारी पर नियंत्रण के लिए कई तरह के कदम उठाए जा रहे हैं। संक्रमण के रोकथाम के लिए दिए गए दिशा निर्देशों का पालन सख्त तरीके से किया जा रहा है। Bihar के जेलों में नहीं बची जगह। Bihar के जेलों में कैदियों को किस तरीके से ठूस ठूस कर रखा जा रहा है, इस बात को आप इसी से समझ सकते हैं कि वर्तमान समय में क्षमता से बीस हजार अधिक बंदी कारागार में बंद है। राज्य के सभी आठ केंद्रीय कारा में क्षमता से दो गुना तीन गुना कैदी रखे गए हैं। आठ सेंट्रल जेल समेत सभी उनसठ जेलों की बात करें तो कैदियों को रखने की क्षमता छियालीस हजार छह सौ उनहत्तर है, जबकि इन जेलों में छियासठ हजार तीन सौ सात कैदी रखे गए हैं, जिसकी जानकारी गृह विभाग ने दी है। गृह विभाग की तरफ से जो जानकारी दी गई है उसमें आदर्श केंद्रीय कारा बेऊर में कुल क्षमता तेईस सौ साठ है। इनमें से पुरुष कैदियों के बाईस सौ साठ और सौ महिला बंदियों के रखने की क्षमता है, लेकिन वर्तमान में बेऊर जेल में दो सौ चौंतीस फीसदी कैदी रखे गए हैं। कमोबेश Bihar के सभी जेलों की हालत कुछ ऐसी ही है। गाइडलाइन जारी होते ही कैंसिल होने लगी हॉल की बुकिंग। Bihar में कोरोना के रोकथाम को लेकर Bihar सरकार की तरफ से गाइडलाइन जारी कर दी गई है, जिसके बाद ही शादी ब्याह में शामिल होने वालों की संख्या को बाध्य कर दिया गया है, जिसका सीधा असर हॉल बुकिंग्स पर भी पड़ रहा है। आलम कुछ यूं है कि लोगों के सामने समस्या ये आ गई है कि वो भला पचास लोगों के लिए बड़ी रकम क्यों खर्च करे। लोग अपने घरों में ही शादी संपन्न करने की अब सोचने लगे हैं। लोगों ने अप्रैल और मई तक की बुकिंग पहले ही कर दी थी, लेकिन अब अपने एडवांस को वापस मांगने वालों का फोन आने लगा है। सरकार की नई गाइडलाइन के तहत ही कई तरह के व्यवसाय से जुड़े लोग पर काफी असर पड़ा है। मैरिज गार्डन हो, मैरिज हॉल हो, बैंड बाजा हो, डीजे हो, हलवाई हो, वेटर हो, सजावट करता हो, घोड़ी वाले, केटरिंग समेत कई अन्य व्यवसाय के लोगों के चेहरे पर फिर एक बार मायूसी है।
डॉक्टरों के संक्रमित होने पर इलाज नहीं होगा प्रभावित। कोरोना की इस तीसरी लहर ने चिकित्सकों की मुश्किलें बढ़ा दी है, क्योंकि इसमें तेजी से चिकित्सक भी संक्रमण की चपेट में आ रहे हैं, जिसके बाद से ही ऐसे सवाल उठने लगे थे कि अगर चिकित्सक संक्रमित हो जाते हैं तो ऐसे में मरीजों का क्या होगा। लेकिन परेशान होने वाली कोई बात नहीं है, क्योंकि अगर चिकित्सक संक्रमित हो भी गए तो इसका असर इलाज पर नहीं पड़ेगा, क्योंकि इसको लेकर पीएमसीएच, आईजीआईएमएस और एम्स प्रशासन द्वारा विशेष तैयारी की जा रही है। पीएमसीएच के प्राचार्य डॉक्टर बीपी चौधरी ने बताया है कि कोविड ड्यूटी के लिए अलग अलग सीनियर डॉक्टरों के नेतृत्व में टीम गठित की गई है। उसमें सीनियर रेजिडेंट से लेकर जूनियर रेजिडेंट को भी शामिल किया गया है। टीम के कोई सदस्य संक्रमित हुआ तो फिर उसके अन्य सदस्य जिम्मेवारी संभालेंगे। वहीं आईजीआईएमएस में मरीजों के इलाज के लिए तीन टीम का गठन किया गया है। इस टीम को तीन भाग, मोबाइल टीम, स्टैटिक के टीम और क्विक रिस्पांस टीम में बांटा गया है। एसटीएफ की अब बढ़ेगी ताकत। Bihar एसटीएफ की ताकत अब और ज्यादा बढ़ने वाली है, क्योंकि जल्द ही अब एसटीएफ में जवानों को शामिल किया जाना है। खासकर उग्रवादियों के खिलाफ ऑपरेशन के लिए बनाए गए अभियान दल में नए जवान और अफसर शामिल होंगे। हालांकि अभियान दल का हिस्सा बनने से पहले इन्हें विशेष प्रशिक्षण दिया जाएगा, जो कि तेलंगाना पुलिस के ग्राउंड फोर्स की ट्रेनिंग सेंटर में मिलेगा। इसके लिए कम उम्र के सब इंस्पेक्टर और सिपाहियों का चयन किया गया है। जानकारी के मुताबिक Bihar पुलिस से चुने गए सब इंस्पेक्टर और जवान सात जनवरी को ट्रेनिंग के लिए रवाना होंगे। दो महीने की ट्रेनिंग के दौरान इन्हें गुरिल्ला वॉर और जंगलों में अभियान की बारीकियां बताई जाएंगी। Patna Junction पर जल्द मिलेगी एयरपोर्ट जैसी सुविधा। आने वाले समय में Bihar की राजधानी में स्थित Patna Junction और आने वाले समय में Bihar की राजधानी में स्थित Patna Junction और ज्यादा विकसित होने वाला है, क्योंकि यात्रियों को अब इस स्टेशन पर एयरपोर्ट जैसी सुविधा मिलने वाली है। आम दिनों में देखें तो पटना रेलवे जंक्शन पर सुबह और शाम के वक्त काफी भीड़ लग जाती है। इसके अलावा जंक्शन के आसपास जाम की स्थिति भी पैदा हो जाती है। इस समस्या को दूर करने के लिए अब नई योजना बनाई गई है, जिसके तहत यात्रियों को वाहनों के लिए पार्किंग शुल्क नहीं देना पड़ेगा। पार्किंग शुल्क से बचने के एक शर्त में यह है कि वाहन चालक यात्री को रेलवे जंक्शन पर उतारकर तीन मिनट के अंदर वहां से चलते बने। पटना रेलवे जंक्शन एरिया में तीन मिनट से ज्यादा के ठहराव पर पार्किंग शुल्क देना होगा। एयरपोर्ट जैसी सुविधा जल्द ही पटना रेलवे जंक्शन पर भी मिलने लगेगी। इसकी तैयारी जोरों से चल रही है। किसानों को अब जमीन की खरीद बिक्री के लिए नहीं लेनी होगी इजाजत। Bihar के किसानों के लिए गुरुवार का दिन बेहद ही खास रहा, क्योंकि Bihar के सभी किसानों को Bihar सरकार ने बड़ी राहत दी है, जिसके तहत ही जमीन की खरीद बिक्री के लिए इजाजत लेने की अनिवार्यता से किसानों को मुक्त कर दिया गया है। हालांकि यह राहत अभी rohtas और kaimur जिलों के किसानों को ही मिली है, जिसके तहत ही इन दोनों जिलों के लाखों किसानों को जमीन की खरीद बिक्री के लिए चकबंदी पदाधिकारी की इजाजत नहीं लेनी होगी। सरकार ने दोनों जिलों के दो सौ उनचास मौजों को चकबंदी के लिए अधिसूचित किया था। चकबंदी तो नहीं हुई, लेकिन जमीन की खरीद बिक्री पर रोक लग गई है। इससे किसानों में भारी नाराजगी थी, जिसके बाद ही बीते दिन सरकार ने अपने निर्णय को वापस लेने का ऐलान किया है। हालांकि किसानों ने पाबंदी हटाने के लिए राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग को ज्ञापन दिया था। विभागीय मंत्री रामसूरत राय ने विभाग से पाबंदी हटाने का प्रस्ताव मांगा था, जिसके बाद ही अब निर्णय लिया गया है।
कोरोना संक्रमण को नियंत्रित करने के लिए प्रशासनिक सख्ती जरूरी। Bihar में कोरोना के बढ़ रहे मामलों को रोकना अब सरकार के लिए भी चुनौती बनती जा रही है। कारण यह है कि मामलों ने जो रफ्तार पकड़ी है उसका नियंत्रित होना मुश्किल नजर आ रहा है। लेकिन अगर Bihar में संक्रमण की रफ्तार को रोकना है तो ऐसे में स्थिति को नियंत्रित करने के लिए प्रशासनिक सख्ती जरूरी प्रतीत हो रही है। संक्रमण के प्रसार को नियंत्रित करने के लिए स्वास्थ्य ढांचे को और मजबूत करने, टीकाकरण अभियान को तेज करने के साथ ही जरूरत के हिसाब से कुछ पाबंदियां लगानी होंगी। यह समय सतर्क रहते हुए बचाव के सभी नियमों का सख्ती से पालन करने और कराने का है। इसमें किसी भी स्तर पर कोई ढिलाई नहीं होनी चाहिए। इतना ही नहीं, इसको लेकर Bihar में हर दिन आ रहे दैनिक मामलों की संख्या की जांच के लिए जांच का दायरा भी बढ़ाना होगा। Bihar में गाड़ियों की बिक्री पर लगा कोरोना का ब्रेक। Bihar में बढ़ रहे कोरोना मामलों के कारण जिंदगी की रफ्तार अब धीमी हो गई है। वहीं इन सब के बीच संक्रमण का प्रभाव अब व्यवसाय पर भी पड़ने लगा है। आलम कुछ यूं है कि कोरोना के कारण देश दुनिया में छाई मंदी का असर गाड़ियों के बाजार पर भी पड़ा है। कोरोना के पहले गाड़ियों की बिक्री में रिकॉर्ड बना रहे Bihar को कोरोना ने ब्रेक लगा दिया है। साल 2020 की तुलना में साल 2021 में छब्बीस हजार गाड़ियां कम बिकी है, जबकि कोरोना से पहले वाले साल 2019 की बात करें तो उसमें ढाई लाख कम गाड़ियां बिकी। Bihar की बात करें तो गाड़ियों की बिक्री का बाजार कोरोना के बाद ही कम हो गया। साल 2019 की तुलना में साल 2020 में Bihar में 18 फीसदी कम गाड़ियां बिकी, जिसके कारण ही राज्य को होने वाली आमदनी में सात फीसदी की कमी हुई है। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद रॉय भी हुए संक्रमित। कोरोना की लहर इस बार आम लोगों को संक्रमित करने के साथ साथ राजनीतिक गलियारे में भी तेजी से पांव पसार रही है। यही कारण है कि Bihar में बढ़ रहे मामलों के बीच अब तक कई राजनेताओं के भी संक्रमित होने की जानकारी निकल करके सामने आई है, जिसके तहत Bihar के दो उप मुखिया समेत अन्य मंत्रियों के संक्रमित होने के बाद अब केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद रॉय भी कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। गृह राज्य मंत्री नित्यानंद रॉय ने खुद के संक्रमित होने की जानकारी ट्वीट से दी है। उन्होंने लिखा है कि मेरी कोविड जांच रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। मैंने खुद को पूरी तरह से आइसोलेट कर लिया है। मेरे संपर्क में आए लोगों से निवेदन है कि सतर्कता बरतते हुए जरूरी कदम उठाए। प्रधानमंत्री के सुरक्षा मुद्दे पर भिड़ी भाजपा और राजद। हाल ही में पंजाब जा रहे प्रधानमंत्री को बीच रास्ते से ही सुरक्षा कारणों के मद्देनजर वापस आना पड़ा, जिसके बाद से ही उनकी सुरक्षा का मुद्दा बहस का कारण बना हुआ है, जिसको लेकर ही राजद और भाजपा अब एक दूसरे से भिड़ती नजर आ रही है। दरअसल बीते दिन राजद ने एक ट्वीट कर प्रधानमंत्री मोदी और भाजपा पर हमला बोला है। राजद ने ट्वीट किया है कि अब ये बात किसी अहंकारी को कौन समझाए कि 500 किसानों की जान की कीमत 500 पीएम के बराबर है। इसके लिए उन्हें किसी आत्ममुग्ध प्रधानमंत्री के लिए जान लेने की जरूरत नहीं है। फिर क्या था, राजद के इस बयान से भाजपा को बहुत चोट पहुंची और भाजपा प्रवक्ता राम सागर सिंह ने कहा कि आज लालू यादव को किसानों की चिंता सता रही है। जब किसानों के जानवरों का चारा खा गए उस समय से उनका ज्ञान कहां था, आज उनको ज्यादा ज्ञान हो गया है।
राजद ने फिर Nitish Kumar को दिया ऑफर। Bihar में इन दिनों जातिगत जनगणना को लेकर लगातार राजनीति गर्म है। जहां एक तरफ इस मुद्दे को लेकर Bihar के ही राजनीतिक दल दो गुटों में बंट गए हैं, वहीं विपक्ष अब नीतीश सरकार को साथ में ले रही है, क्योंकि यही मुद्दा है जिसको लेकर भाजपा और जदयू की दो राय है। वहीं इसी बीच बीते दिन इस मुद्दे को लेकर राजद ने नीतीश सरकार का समर्थन करने की बात कही है, जिसके तहत राजद के प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह ने कहा कि जातिगत जनगणना पर यदि भाजपा और इसके मंत्री सरकार का साथ नहीं दे रहे हैं तो नीतीश को इन्हें हटा देना चाहिए। उन्होंने यह भी कहा है कि यदि ऐसा करने से सरकार के सामने संकट आता है तो राजद साथ देगी। राबड़ी लालू जातिगत जनगणना की मांग करते रहे हैं। नीतीश जी भी दो बार विधानसभा में कह चुके हैं, अगर उनकी ही पार्टी के दल नहीं मानते हैं तो हमारी तरफ से जदयू को पूरा समर्थन है। जीतन राम मांझी ने डॉक्टरों को लेकर सीएम Nitish Kumar से की मांग। Bihar समेत देश भर में कोरोना की चपेट में डॉक्टर भी आ रहे हैं, क्योंकि उनका सीधा संपर्क मरीजों के साथ होता है और अब तक कई डॉक्टरों की जान भी कोरोना के कारण जा चुकी है। इन सब के बीच Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री और हम प्रमुख जीतन राम मांझी ने बड़ा बयान दिया है। मांझी ने कहा है कि सरकार कोरोना से जान गंवाने वाले डॉक्टर, नर्सिंग स्टाफ को शहीद का दर्जा दे। इसको लेकर मांझी ने बीते दिन एक ट्वीट भी जारी किया, जिसमें उन्होंने साफ कहा है कि कोरोना में डॉक्टर, नर्सिंग स्टाफ की भूमिका की जितनी प्रशंसा की जाए वो कम है। कोरोना होने पर अपने जब साथ छोड़ देते हैं तो यही चिकित्सक और नर्सिंग स्टाफ ही हमारे अपनों से बढ़कर हमारी सेवा करते हैं। ऐसे में हमारी सेवा में लगे जितने भी चिकित्सकों ने अपनी जान गंवाई है, उन्हें यह सम्मान जरूर मिलना चाहिए। अब माले की नजर Bihar विधान परिषद पर भी। विधानसभा के दर्जन भर सीट जीतने वाली भाकपा माले ने पहली बार विधान परिषद में भी भागीदारी की बात कही है। पार्टी ने इसको लेकर राजद को पहली बार अपनी तरफ से जानकारी दी है, जिसके बाद राजद की तरफ से भी सकारात्मक परिणाम देने का भरोसा दिया गया है। हालांकि आपको तो पता ही है कि Bihar की राजनीति में गठबंधन के दलों में राज्यसभा या विधान परिषद की सीटों के लिए तोल मोल पुरानी परिपाटी है, लेकिन ऐसे में माले का कोई सदस्य अगर विधान परिषद में जाता है तो Bihar की राजनीति के लिए बिल्कुल नई परिपाटी की शुरुआत होगी, क्योंकि ऐसा कुछ Bihar में पहली दफा देखने को मिलने वाला है। हालांकि भाकपा आगे क्या करती है, ग्यारह जनवरी को patna में आयोजित माले की स्टैंडिंग कमेटी की बैठक में इस पर अंतिम निर्णय होगा। पीएम मोदी की सुरक्षा में चूक को सीएम नीतीश ने बताया दुर्भाग्यपूर्ण। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सुरक्षा में चूक पर Bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने अपनी प्रतिक्रिया दी है। साथ ही पंजाब सरकार को कटघरे में खड़ा किया है, जिसके तहत सीएम Nitish Kumar ने पंजाब यात्रा के दौरान सुरक्षा में चूक पर दुख जताया है। वहीं सीएम नीतीश ने पंजाब सरकार पर सवाल उठाते हुए कहा कि सुरक्षा प्रोटोकॉल का कड़ाई से पालन सुनिश्चित करना चाहिए था, दोषियों के खिलाफ कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए थी। मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की पंजाब यात्रा के दौरान उनकी सुरक्षा में हुई चूक की घटना दुखद है। सुरक्षा व्यवस्था में चूक होने के कारण प्रधानमंत्री मोदी को अपनी यात्रा स्थगित कर वापस दिल्ली लौटना पड़ा। प्रधानमंत्री की सुरक्षा में इस तरह की चूक चिंताजनक, निंदनीय और दुर्भाग्यपूर्ण है।
भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से दर्ज। भारत की जनता ने 1980 में एक बार फिर से देश की बागडोर इंदिरा गांधी के हाथों सौंप दी। आईटी कंपनी सत्यम के चेयरमैन रामलिंगम राजू ने 2009 में अपने पद से इस्तीफा दिया। भारत के जाने माने शतरंज खिलाड़ी कृष्णन शशिकिरण का उन्नीस सौ इक्यासी में जन्म हुआ। Hindi फिल्मों के हास्य अभिनेता जॉनी लीवर का 1950 में जन्म हुआ। Hindi फिल्मों की अभिनेत्री रीना रॉय का उन्नीस सौ सत्तावन में आज ही के दिन जन्म हुआ था। भारतीय अभिनेत्री सुप्रिया पाठक का उन्नीस सौ इकसठ में आज ही के दिन जन्म हुआ था। उन्नीस सौ छियासठ में Hindi फिल्मों के एक महान फिल्म निर्देशक विमल रॉय की जान चली गई थी। साउथ अफ्रीका के खिलाफ दूसरा टेस्ट हार गई टीम इंडिया। भारत और साउथ अफ्रीका के बीच जोहान्सबर्ग के द वॉन्डरर्स स्टेडियम में सीजन का दूसरा मैच बीते दिन खेला गया, जिसके चौथे दिन साउथ अफ्रीका ने सात विकेट से जीत दर्ज की। यह वॉन्डरर्स में चौथी पारी के दौरान मेजबान टीम की सबसे बड़ी जीत है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि भारत ने तीन मुकाबलों की सीरीज का पहला मैच 113 रन से अपने नाम किया था, लेकिन अब साउथ अफ्रीका ने बराबरी कर ली है, जिसके बाद अब दोनों टीम के बीच केपटाउन में 11 जनवरी से सीरीज का तीसरा और अंतिम मुकाबला खेला जाएगा और फिलहाल दोनों टीम एक एक से बराबरी कर रही है। कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है पंकज कुमार दास, श्याम कुमार मंडल, अभिमन्यु कुमार, चंदन कुमार, मनोज मगधी, चंद्र पासवान, बंडन यादव, मृत्युंजय कुमार, मुन्ना कुमार, अनवर करीम खान, सुमित शर्मा, सौरभ कुमार। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे, हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार Bihar में कोरोना की बढ़ती रफ्तार के मुख्य कारण क्या हो सकते हैं? अपने जवाब हमें कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।